5 things जिनका आपको हमेशा धान रखना चाहिए Number first, listen before you speak जब भी आप किसी से बात कर रहे हूं तो अपनी बात कहने से पहले दूसरे की बात जरूर सुनिए इससे आपकी बात का दूसरे के ऊपर ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा Number second, बहस करने से बचें कई बार हम अपना point proof करने के चक्कर में अपनी बात को बहस में तबदील कर देते हैं इससे जरूर बचिए Third, सही सब्दों का प्रयोग जब भी आप किसी से बात करें तो गलत सब्दों का प्रयोग से बचें हमेशा ऐसे सब्दों का प्रयोग करें जो आपकी बात को प्रभावी बनाए Fourth, बात करते समय अपने face पर हलकी सी smile रखना अकसर हम अपने interesting conversation को चहरे के expression से boring बना देते हैं इसलिए जब भी बात करिए चहरे पर थोड़ी सी smile ज़रूर रखिए Fifth, जल्दी जल्दी बात करने से बचें अपनी communication को प्रभावी बनाने के लिए जल्दी जल्दी बहुत speed से बात करने से बचें अगर आप इन पाँच चीजों का ध्यान रखेंगे तो आपकी communication skills कुछ ही समय में इंप्रूव हो जाएंगी मिलते हैं next वीडियो में तब तक आप मेरे वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजे बाई बाई